तुम्हें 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 तुम्ह हलो कोई है अंदर आई अरे जियान बेटा तुम यहां क्या आप मुझे बता सकती है कि जियान फैन क्लब का प्रेजिडेंट घर पर है या नहीं लगता है जरूर कुछ गलत होने वाला है दूरे मौन वो पास आता जा रहा है हेई कैसे हो तुम्हारे लिए मेरे पास एक बहुत अच्छी न्यूज है सुनना चाहोगे जल्दी बताओ ना जियान देर किस बात की तो फिर तयार हो जाओ ये देखो आखिरकार ये जियान का डिनर शो है क्या कहा डिनर शो हाँ सही कहा तुम्हें वहाँ सिर्फ मेरे गाने सुनने को नहीं मिलेंगे बलकि तुम्हें वहाँ पर मेरे हाथ का बना घर का खाना खाने को मिलेगा क्यों क्या कहते हो बोलो तुम्हारे हाथ का खाना याद है पिछली बार उसे खागर हमें क्या हुआ था हाँ एक लड़की ने उसके हाथ का खाना खाया उसका टेस्ट बुरा था डोरे मौन तुमने सही कहा क्यों कहो मेरा मतला वह वो तो बहुत ही डिलिशस सा जियान हाँ हाँ मैं जानता हूँ वो टेस्टी था ये देखो मेरे पास पूरे हंडरेड टिकेट्स है हंडरेड टिकेट्स? हाँ हंडरेड टिकेट्स अगर कम पड़े तो मैं और भी ला सकता हूँ ठीक है अब तुम दोनों को बाकी के काम देखने होंगे मैं कुकिंग और रिहर्सल करूँगा ये हे मैं बहुत बिजी हूँ लेकिन हम इनका क्या करेंगे हमारे पास और कोई चारा नहीं है नोबिता पता नहीं ऐसा हमेशा क्यों होता है नोबिता एक काम करो तुम जाकर इन टिकेट्स को बेच रो मैं बाकी तैयारिय करता हूँ ठीक है हाँ क्या इन टिकेट्स को कोई खरीदेगा यहां आसपास तो कोई नहीं दिखता लेकिन अगर टिकेट्स नहीं बिकी तो जियान मुझे बिल्कुल नहीं छोड़ेगा अब मैं क्या करूँ मॉम जल्दी कीजिए कहीं चलते हैं हवाई होंग कॉंग या कहीं भी जल्दी कीजिए अरे यह तुम क्या कह रहे हो सुन्यो अगर नहीं गए तो बहुत बेड़ी प्रॉब्लम हो जागी मॉम हाँ अरे नोबिता तुम नहीं नहीं मैं नहीं आसकता अभी मैं मॉम के साथ ट्रिपट जा रहा हूँ चलो भी ऐसा मत करो खास बात ये है कि इस कॉंसर्ट में तुम्हें खाना भी मिलेगा सुन्यो ये तो और भी बुरी बात है नोबिता मान भी जाओ प्लीज मेरे लिए ही सही सुन्यो नहीं बिलकुल नहीं मैं नहीं जाना चाहता समझे तुम हाँ देखना मैं जियान को ये साब बता दूँगा बेशक मुझे मार खाने पड़े पर मैं उसका गाना नहीं सुनूँगा हाँ सुनिया आंटी जीरो कहा है बेटा जीरो को तो बहुत तीज बुखार है वो नहीं आ पाएगा क्या अभी तक तो वो बिलकु ठीक था ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उसने ठंडे ठंडे तीन जूस पी लिए बेटा ठीक है हाँ आते हूँ अरे नोबिता बेटा तुम हलो आंटी कैनी जी घर पर है क्या कैनी जी ममा अगर नोबिता घर आए तो बोलते ना कि मैं घर पर नहीं हूँ तुमने तो सुन ही लिया ओगा कि वो घर पर नहीं है ठीक है बेटा हाँ बाई बेटा फिर मिलेंगे हाँ सब घर पर ना होने का या बीमार परने का बहाना कर रहे है मैं क्या कर सकता हूँ मैं यह खुशी से नहीं कर रहा पर मेरे पास कोई चॉइस नहीं है क्या मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा नुबिता यह बताओ कि तुम मुझे ये सब क्यों पेशना चाहते हो ऊपाव बोलो ना ऐसा मुझे से मत पूछो मैं तुम से रिक्वेस करता हूं ठीक है नुबिता तुम्हारे लिए मैं एक टिकेट ले लेती हूं लहो दो मुझे एक टिकेट मुझे मापकरना शेशुचा भूल जाओ ! इसे भूल जाओ ! बुपिता रूको ! बुपिता चला गया ! अरे नहीं !! अब मैं क्या करओ ? हां ? दोबिव। यह क्या कर रहा है ? तुम क्या कर रहे हो Francis ? नोबिता तुम उस मैदान में मत जाना लेकिन क्यूँ जियान की रिहर्सल बस अभी अभी शुरू होई है क्या बात है मैं तुम बहुत अच्छा गा रहा हूँ लगता है वो इस पर अच्छे से तयारी करने वाला है अरे नहीं अरे नोबिता तुम कहा जाने हो क्या क्या कहा तुमने तुम तीस घरों में गए और एक भी टेकेट नहीं में की हाँ सबके सब बहाने बना रही है डोरे मॉन लेकिन इसमें उनकी तो कोई गाती नहीं है ना नोबिता मैं भी इससे बचना चाहता हूँ हाँ एक और इंसाम है सुरो डेकी सुगी बात यह है कि आजियान को कॉंसर्ट है क्या क्या कहा तुमने जियान का कॉंसर्ट है मुझे पता नहीं था अब तो और कोई आप्शन नहीं है लाओ दे दो वाओ शुक्रिया तुम बहुत अच्छे हो डेकी सुगी लेकिन एक बात बताओ एक ही टिकेट बेचने से क्या होगा क्या तुम्हारे पास जियान का कॉंसर्ट रोपने के लिए कोई तरीका नहीं है जवाब दो नोबिता अगर तुफान आ जाये तभी वो रुक सकता है या फिर अगर जियान की मॉम उसे डांट लगाये तभी वो रुक सकता है सिर्फ यही दो चीजे उसे रोक सकती है नहीं तो उसे रोकना नामुम्किन है अरे हाँ जियान की मॉम सही कहा चलो चले हाँ चलो चलकर जियान की मॉम से बात करते हैं डोरे मॉन हाँ हम उन्हें बताएंगे कि हम कितने परिशान हो रहे थे अरे ये क्या ये आज बंद क्यूं है पीछे चलो हाँ हलो सुनिये कोई घर में है कोई घर में है हाँ ये तो जियान का डॉग मूकू है अरे मूकू तुम्हें क्या हो गया मूकू बताओ कोई घर में है क्या मुझे लगता है कुछ तो गड़ बढ़ है नूबिता हाँ ये दर्वाजा तो खुला है यहाँ कोई जरूर होगा जैको तुम तुम भीग हो ना जियान भया ने कहा कि वो कुछ स्पेशल बनाने जा रहे है इसलिए उन्होंने ग्यास पर कुछ रख दिया मैं उनकी हेल्प कर रही थी पर अब नहीं हो रहा लेकिन तुम ठीक हो ना हाँ थैंक्यू मैं ठीक हूँ पर तुम दोनों यहाँ क्या कर रहे हो बताओ पर मॉम कहा है अरे हाँ तुम दोनों को तो यह पता नहीं होगा ना मेरे डाड और मॉम किसी के साथ एक ट्रिप पर बाहर गए है बाहर गए है यह तो बहुत बुरी खबर है कि जियान की मॉम औड़ घर से बाहर गए है इसलिए जियान यह सब कर रहा है पर यह ठीक नहीं है मेरे पास बहुत काम है मैं बहुत बिजी हूँ वैसे तुमने कोई टिकेट्स बेची अब तक हाँ थोड़ी बहुत अगर तुम्हारे पास टिकेट्स खत्म हो जाए तो मुझसे और ले लेना देखा डोरेमन लगता है यह कॉंसर्ट करके ही रहेगा पता नहीं अब हम दोनों इस बारे में क्या करने वाले हैं हाँ क्यों ना हम वैदर बॉक्स का इस्तमाल करें क्या कहा वैदर बॉक्स हाँ ठीक है हमें सिर्फ टाइफून काट को अंदर डालना है वैदर बॉक्स और टाइफून काट बहुत बढ़िया टाइफून बन गया डोरेमन हाँ आटम ने सही खानो बितार कि यह पांच बजे तक बढ़ता रहेगा इस शहर में 50 मीटर पर सेकंड के रफतार से हवाय चलेंगी ठीक है चलो चलके जियान को बताएं ठीक है मुझे पता है कि वह जरूर अपना कॉंसर्ट कैंसिल कर देगा हाँ यह स्मेल तो बढ़ते ही जा रही है तुमको खाने की स्मेल इतनी अच्छी लगी कि तुम सीधे दोड़े चले आए परिशान मत हो आज मैं एक ऐसी डिश बना रहा हूँ जो पहले कभी किसी नहीं बनाई समझे मेरी बात बस अब देखते जाओ बुरा मत मानना लेकिन हमारे शहर में एक तूफान आया है हाँ लूपिता बिल्कुल सही कह रहा है एक बहुत बड़ा तूफान क्या कहा एक तूफान चिंता मत करो मेरी आवास किसी भी तूफान को मात दे सकती है समझे उमीद करता हूँ तुम टिकिट्स बेच रहे होगे हाँ सुनो जियान पर जियान मैं इसमें फ्लेवर लाने के लिए सोया बीन पेस्ट आड़ करूँगा और फिर फाइनल टश लाने के लिए जैम आड़ करूँगा टाइफून का प्लान तो फेल हो गया अब हम क्या करें बोलो डो रेमान हम जो कुछ भी कर सकते थे हमने वो किया नोबिता अब हमारे पास सिप एक ही रास्ता बचा है हमें जियान का गाना सुनना पड़ेगा हाँ हम कर भी क्या सकते है यह प्लाग्स प्रस्टेट वोक्स और टॉनिक वो नहीं आया टाइन तो हो भी चुका है अरे जाको हाँ जाको बताओ जियान को क्या हुआ वो भाईया को तो हाँ बताओ जाको क्या हुआ अरे बाँ ये तो बहुत अच्छा हुआ हम बच गए हम बच गए हम बच गए हम बच गए हम बच गए